बच्चों, आज हम लोग avkalan सीखेंगे। avkalan, avkalan का मतलब होता है कि जब किसी राशि में हम परिवर्तन करते हैं तो उस राशि से संबंधित अगर कोई दूसरी राशि है तो उसमें भी परिवर्तन होता है। जैसे आप चल रहे हैं तो चलते समय आपके पास दो राशियां हैं, एक है समय और दूसरी है दूरी। समय के सापेक्ष आप दूरी को तय करते हो और इस हिसाब से दो राशियों का जो परिवर्तन आता है, पहली राशि में यानी कि समय में अगर हम परिवर्तन करें, अगर हम गतिशील हैं, समय के साथ हमारी स्थिति बदल रही है, तो अगर हम अपनी पहली राशि में परिवर्तन करते जाते हैं समय में, तो हमें दूरी में परिवर्तन मिलता जाता है। एक राशि के सापेक्ष दूसरी राशि में कंटिन्यू परिवर्तन होता रहता है। ऐसी हमारी दुनिया में बहुत सारी राशियां हैं जो एक दूसरे पे डिपेंड करती हैं, एक में परिवर्तन करो तो दूसरे में परिवर्तन हो जाता है। अब यहाँ पर बात आती है कि फिर avkalan परिवर्तन बताता है तो कैसे, तो चलिए इसको समझते हैं। मान लो एक राशि है, कोई भी समय हो सकती है, ताप हो सकता है। अब जैसे मान लो आप किसी चीज़ का आयतन बढ़ा रहे हो, उसे हीट कर रहे हो, तो जैसे जैसे आप टेम्परेचर चेंज करोगे उसका आयतन बढ़ता जाएगा। और जब आयतन बढ़ेगा तो अगर आयतन को हम मेज़र कर रहे हैं तो हम पाएंगे, अगर आयतन को हम नाप रहे हों तो हम पाएंगे कि ताप की अलग-अलग अवस्था में वह पदार्थ अपना अलग-अलग आयतन बदल रहा है। अब ये आयतन बदल रहा है ताप बढ़ाने से, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि जो जिस अनुपात में आप ताप बढ़ा रहे होते हो उस अनुपात में आयतन नहीं बदल रहा होता, उसका कुछ अलग अनुपात होता है। जैसे दो लोग अगर साथ चल रहे हैं तब तो ठीक है, अगर वो अलग-अलग स्पीड से चल रहे हैं, अगर वो अलग-अलग समय के समान पलों में वो अलग-अलग दूरियां तय कर रहे हैं, तो उनको उनकी चालें हम अलग-अलग बताते हैं। ठीक इसी प्रकार से अगर मान लीजिए हम किसी वस्तु को गर्म करते हैं और यहां पर हम ताप को लिखते हैं, एक पड़ी लाइन और एक खड़ी लाइन, जिसको हम बचपन से ग्राफ के रूप में जानते हैं, ठीक है। अगर इस ग्राफ पर एक जगह पर हम ताप और दूसरी जगह पर हम आयतन को लेते हैं तो इन दोनों के बीच जैसे जैसे हम ताप बढ़ाते जाएं, यहां पर हम ताप की वैल्यू देते जाएं और उसके परिणाम स्वरूप जो आयतन में वृद्धि हमें मिलती जाए उसको अगर हम यहां देते जाएं तो हमें कोई ना कोई वक्र प्राप्त हो जाता है, कोई ना कोई वक्र प्राप्त होता है। और ऐसा प्रत्येक दो राशियों की तुलना में होता है, चाहे वो समय के साथ दूरी का बदलना हो, चाहे ताप के साथ आयतन का बदलना हो, अनेकों अनेक परिवर्तन हैं। तो जब हम एक राशि के सापेक्ष दूसरी राशि में परिवर्तन को देखते हैं तो प्रैक्टिकली हम इस तरीके से उसे ग्राफ पर अंकित करते हैं। और अंकित करने, ध्यान दीजिएगा, ये प्रक्रिया प्रयोगात्मक होती है। प्रयोगों के विभिन्न प्रकार के प्रयोग कर करके हम बार-बार इस चीज को प्राप्त करते हैं। अब हम यहां पर ऐसा मान लेते हैं कि मान लीजिए ताप को हम यक्स से लिखते हैं और आयतन को वाई से लिखते हैं। अब यहां पर आपको ये जो ग्राफ बनाना है, ये जो ग्राफ बनाना है, इस ग्राफ को प्राप्त करने के लिए y और x के बीच एक संबंध बनाना है। Y और x के बीच एक प्रकार का संबंध होना चाहिए। अब हो सकता है यहां पर क्या कहा जाएगा, y यानी कि आयतन fx, y जो आयतन है वो x के फलन के रूप में मिलेगा, x के फलन के रूप में मिलेगा। हम समझ रहे हैं, ये बातें समझनी थोड़ी कठिन होगी, लेकिन मोटा माटी हम अभी आपको फलन को समझाते हैं, क्योंकि फलन के बारे में हम अलग से वीडियो बनाएंगे। तो अब यहां पर समझिए, जैसे ताप हम दो डिग्री सेंटीग्रेड करते हैं, तो ताप दो डिग्री सेंटीग्रेड करने पर, मतलब यक्स बराबर अगर हम दो डिग्री सेंटीग्रेड करते हैं तो मान लो आयतन जो है वो दस लीटर होता है। जब हम इसको जीरो डिग्री सेंटीग्रेड रखते हैं तो ये मान लो आयतन चार लीटर रहता है। जब इस ताप को हम चार डिग्री सेंटीग्रेड कर देते हैं तो मानते हैं कि आयतन जो है वो प-, पंद्रह लीटर हो जाता है। अलग-अलग इस तापों पर वो अलग-अलग आयतन देता है, कोई डायरेक्ट संबंध नहीं मिलता कि हम ऐसे कर दें। और इसको लेकर के इन विभिन्न स्थितियों को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, दो डिग्री सेंटीग्रेड, चार डिग्री सेंटीग्रेड, चार लीटर, दस लीटर, पंद्रह लीटर, वो जब दो अलग-अलग अक्षों पर हम इसको अंकित करते हैं और उन बिंदुओं को मिलाते हैं तो इस तरीके का एक वक्र प्राप्त होता है। अब हमारे सामने यह व्यवस्था होती है कि हम कोई ऐसा तरीका अपनाएं, यफ का यक्स के टर्म में अगर हम इस ग्राफ के हिसाब से कहें तो आयतन का ताप के पद में एक ऐसी प्रक्रिया लानी होगी। अब यहां पर हमारे लिए ये आवश्यक, यह आवश्यक है कि हम यक्स के विभिन्न मान दें, जो मान यहां पर है तो y का यही मान प्राप्त हो, अर्थात ताप के हम ये मान दें तो आयतन के हमें ये मान मिले। ठीक है, यहां पर यक्स जो है, यक्स यानी ताप, ये हमारा स्वतंत्र चर है, हम कोई भी टेम्परेचर दे सकते हैं, कोई भी टेम्परेचर दे सकते हैं। और y जो है हमारा वो परतंत्र चर है, जो यक्स पर निर्भर करेगा कि यक्स के इस मान पर y की वैल्यू कितनी आ रही है। अब हमारे पास एक ऐसा जुगाड़ होना चाहिए, एक ऐसा तरीका होना चाहिए जिसमें वो यक्स की वैल्यू को बदलकर उसी वैल्यू को दे जो y की रियल वैल्यू है। जैसे आप यहां पे टेम्परेचर देखते हो, मान लो इस पे लिखा हुआ है जीरो, दो, चार, छह, आठ, इस तरीके से लिखा हुआ है। अब यहां पर हम देखते हैं तो यहां पर ग्राफ को ऊपर ले जाएं तो ये यहां है, मान लो ये है पांच लीटर, दस लीटर, पंद्रह लीटर, ठीक है। अब ये लगभग आठ के आसपास जा रहा है, मानिए जब टेम्परेचर चार दशमलव पांच के आसपास हो तो हमारा वॉल्यूम आठ लीटर हो। अब मान लो हम देखते हैं कि जब हम टेम्परेचर नौ डिग्री सेंटीग्रेड कर देते हैं तो उस समय मान लीजिए ये बीस है तो हमारा आयतन बीस लीटर हो। माने यक्स का मान हम नौ दें तो y का मान बीस आए, यक्स का मान हम चार दशमलव पांच दें तो y का मान आठ आए। ऐसे तमाम पॉइंट्स हमें यक्स के मिलते जाएंगे कि यक्स का जो भी वैल्यू हम देखना चाहते हैं, यक्स की हम जो भी वैल्यू रखना चाहते हैं, उस वैल्यू के हिसाब से उस वैल्यू को हम दें तो आयतन यानी y की वही इच्छित वैल्यू मिल जाए जो इस ग्राफ पर यक्स के टर्म में y की वैल्यू है। इसके लिए हम क्या करते हैं, इस वक्र को निरूपित करने के लिए कोई जुगाड़ सेट करते हैं और उस जुगाड़ को जो यक्स के साथ लगा होता है उस जुगाड़ को हम फलन कहते हैं। अब जैसे मान लीजिए किसी का वक्र हमें इस तरीके से प्राप्त होता है। अब इस तरीके का अगर प्राप्त होता है तो इस तरीके के वक्र के लिए हम फलन को log x के रूप में प्रयुक्त करते हैं। अब यहां पर x की वैल्यू अगर आप देंगे तो log उस x की वैल्यू को इस हिसाब से चेंज करता है। अब log की संक्रिया हमें अलग से पढ़ाई गई है कि अगर कहीं पर log लिखा हो तो उसके लिए हमें क्या करना होता है। log table से हम उसकी वैल्यू देखते हैं और y की वैल्यू डिफाइन करते हैं, ठीक है। जब हम यहां पर अगर ये बेस टेन पर है तो y बराबर log, अगर यहां पे बेस टेन पे हम टेन रखते हैं तो y की वैल्यू एक आती है। अगर यहां पर हम y इक्वल लॉग टेन पे हंड्रेड रखते हैं तो y की वैल्यू लॉग बेस टेन पर टेन टू द पावर टू हो जाती है और लॉग की वैल्यू टू आती है। लेकिन अगर यही वैल्यू हम किसी दूसरे फलन के साथ यूज करते हैं, अगर ये ऐसे लिखा हो y इक्वल एक्स स्क्वायर, तो यहां पर अगर हम एक देते हैं तो y की वैल्यू एक मिलती है। लेकिन अगर यही वैल्यू हम दो देते हैं, सौ दे, दस देते हैं, तो यहां पे देखो एक नहीं मिल रहा है बल्कि y बराबर सौ मिल रहा है। अगर यहां पे हम सौ देते हैं x की वैल्यू तो y की वैल्यू दस हजार मिलती है। अब ये तरी-, यहां पे ये अलग-अलग वैल्यू एक ही मान के लिए क्यों आ रही है? क्योंकि ये फलन हमें बता रहा है कि इस x की कैसी वैल्यू हमें देनी है, इस x की कैसी वैल्यू हमें देनी है। तो x की कैसी वैल्यू हमें चाहिए उसे निर्धारित करने के लिए जिन चरों का हम यूज करते हैं उन्हें कहते हैं फलन, ठीक है। अब इन्हीं फलनों के सहारे हम करते हैं avkalan. आगे की जो चीज होगी वो फिजिकल पार्ट में चली जाती है। हमें चूंकि मैथमेटिकल पार्ट avkalan का पढ़ना है तो इसके लिए हम बताते हैं हमारे पास अब कुल पांच फलन हैं जिनका उपयोग हम avkalan में करते हैं। पहला फलन है इनवर्स फंक्शन, जैसे आप पढ़ते हो x प्लस वन की घात माइनस थ्री या tan inverse x, sine inverse x, इस तरीके के फलन होते हैं। लघुगणकी ये log x, बेस ई पर, लॉग एक्स बेस ए पर। बीजगणितीय फलन होते हैं x square, x to the power one by seven, x to the power three by eight, minus three by eight. त्रिकोणमितीय फलन होते हैं साइन एक्स, कॉस एक्स। यहां देखो आपका जो चर है वो एक्स ही है, चरघातांकी फलन e to the power x. तो ये मूल फलन है। अब इन्हीं मूल फलनों का avkalan किया जाता है। तो इन मूल फलनों का avkalan हम कैसे करते हैं, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं अलजेब्रिक फंक्शन यानी बीजगणितीय फलन। बीजगणितीय फलन ये, ठीक है। तो जो हम avkalan करते हैं, avkalan अलग अलग फलनों का निष्कर्ष निकाल करके हमें हमारी इंटर लेवल के बुक में दिया जाता है कि आप इस वैल्यू का avkalan कर रहे हैं तो ये इतना होगा, माने उसका जो अवकलज आएगा, डेरिवेटिव आएगा avkalan करने के पश्चात, वो वैल्यू इतनी होगी, ये फिक्स दिया जाता है। जबकि इसको कैसे निकालते हैं, पहले इस अब हम देखते हैं बीजगणितीय फलन। मान लीजिए हमारे पास ये एक फलन है y बराबर x to the power n, y equal x to the power n, ये हमारा एक फलन है। अब यहां पर इसका हमें avkalan करना है। तो हमारे दुनिया में जितने भी मैथमेटिशियन हुए उन्होंने अलग-अलग तरीके से फलनों को अवकलित किया, उसके अवकलज प्राप्त किए। तो यहां पर इसके लिए जब हम avkalan करते हैं तो हम लिखते हैं rate of change of y with respect to x, ये चिन्ह होता है avkalan का, और यहां पे लिखते हैं rate of change of x with respect to x to the power n. अगर हम सिंपल शब्दों में करें तो ये हो जाता है rate of change of y with respect to x equal n x to the power n minus one. यहां पे होता क्या है, अलजेब्रिक फंक्शन पर जो भी पावर होती है, जो भी घात होती है, वो आगे आ जाती है और मूल घात एक कम हो जाती है। इसको हम अलजेब्रिक फंक्शन का फॉर्मूला कहते हैं, जो कि इस पद के लिए यह अवकलज हमें प्राप्त होता है। ये इसका अलजेब्रिक फंक्शन है, ठीक है। अब इसको अगर हम करते हैं उस प्रक्रिया के साथ जिससे इसको प्राप्त किया गया था कि यह आता कैसे है, तो हम यहां मानते हैं कि हमारा फलन यानी y इक्वल जो एफ एक्स है वो है x to the power n, ठीक है। अब हम मानते हैं कि मान लीजिए हम अपने फलन में एक छोटा सा परिवर्तन करते हैं, किसमें, x में। x में एक छोटा सा परिवर्तन करते हैं तो एफ एक्स में भी परिवर्तन होगा, ठीक है। तो यहां पर हम लिखते हैं f x plus h. H क्या है, बहुत ही छोटी वैल्यू है, बहुत ही छोटी वैल्यू। थोड़ा सा परिवर्तन करके देखते हैं कि इसके रिस्पेक्ट में x में क्या परिवर्तन होता है। तो यहां भी हो जाएगा x plus h whole power n.
अब जब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसको अवकलित करते हैं, तो हम लिखते हैं d by d x of y equal limit h tending to zero. मतलब h हमारी बहुत छोटी से छोटी वैल्यू है। हम x में परिवर्तन कर रहे हैं, y में परिवर्तन होगा, कुछ परिवर्तन नया मिलेगा, तो हम मान लेते हैं कि हम बहुत ही छोटा सा परिवर्तन करते हैं और वो परिवर्तन कितना है, h के बराबर। तो हमारा जो फलन है वो बदलकर कितना हो जाएगा, x की पावर n से x to the power h whole power n। अब परिवर्तन हुआ कितना, ये तो h, जब x में आपने h बढ़ा दिया तो x plus h की पावर n हो गया, और पुराना कितना था, x की पावर n। इसको घटा लें तो घटाने पे हमें डिफरेंस मिलेगा। ठीक है, जो हमारी राशि आई, ये वैल्यू क्या है, ये y की वैल्यू है, ये भी y की वैल्यू है। ये y की वैल्यू तब है जब x की घात n था। जब हम x में थोड़ा सा परिवर्तन कर दिए, x प्लस h कर दिए, तो ये y की नई वैल्यू आ गई। तो ये दोनों में परिवर्तन हुआ। और नीचे हमने कितना चेंज किया, x प्लस h, x में कितना चेंज किया, स्वतंत्र चर में हमने कितना परिवर्तन किया। यहां ध्यान से देखिए इस वैल्यू को, x की घात n, माने कोई भी चर है अगर उसको यहां रखते हैं तो उसकी n घात का जो मान आएगा, जैसे आप यहां मान लो दो की घात तीन रखते हो तो दो की घात तीन का मान आठ आएगा, यहां पे रख दिए। लेकिन अगर हम x की जगह दो दशमलव एक रख दें तो x की घात n का नया मान आ जाएगा। अब वो जो दशमलव एक आपने जोड़ा है वही h है। ठीक है, जब आप यहां दो रखते हो तो दो की घात तीन, मान लो यहां पे तीन पावर है, two to the power three, तो ये आएगा एट। ये y की पहली वैल्यू है और इस वैल्यू को हम कहेंगे एफ एक्स। अब मान लो इसमें एक जोड़ दिया हमने तो दो दशमलव एक की पावर तीन हो गई, ये समथिंग वैल्यू आठ से बड़ी हो जाएगी, इसको हम कहेंगे एफ एक्स प्लस एच। यहां पे एच क्या है, यही पॉइंट वन है। तो दोनों का अगर हम डिफरेंस निकालेंगे तो टू पॉइंट वन का जो क्यूब होगा वो उसमें से एट को माइनस करेंगे, और इधर x में कितना परिवर्तन किया था आपने, पॉइंट वन का, यानी टू पॉइंट वन में से पॉइंट टू को घटा दे, x प्लस एच में से x को घटा दे, तो जो वैल्यू बचेगी वही हमने चेंजेस किए थे, वही हमने परिवर्तन किए थे। अब limit h tending to zero, x to the, इसमें से x को कॉमन लिया गया, तो जब कॉमन लेंगे तो x to the power n x plus one plus h by x whole power n minus x to the power n upon h, ये वैल्यू बचेगी हमारी। अब यहां पर अगर हम x to the power n पूरे फंक्शन से कॉमन ले लें, यहां से यहां तक में, तो यहां बचेगा one plus h upon x whole power n minus one upon h. अब इसको हम बाइनोमियल थ्योरम से एक्सपेंड करते हैं, प्रसार करते हैं, तो ये वैल्यू हो जाएगी limit h tending to zero x to the power n one plus n h upon x पूरे के बटे factorial one plus n n minus one h upon x whole square upon factorial two plus and so on, और लास्ट का ये माइनस वन अपान एच। अब यहां पर वन से वन कैंसिल हो जाता है, ठीक है। अब यहां पर ये वैल्यू हम रिपीट करते हैं आगे, limit h tending to zero x to the power n, अब यहां पे बचता है n h upon x upon factorial one plus n h upon x whole square upon factorial two plus and so on, minus one cancel हो चुका है अपान एच। अब यहां पे limit h tending to zero x to the power n h upon x पूरे फैक्टर से और एन भी कॉमन लिया जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा one upon factorial one plus, sorry यहाँ पे एन, एन माइनस वन होगा, यहाँ पे बचेगा n minus one h upon x upon factorial two plus and so on upon h. तो अभी यहाँ पे क्या होगा, अब देखिए एच से एच को हम कैंसिल कर देंगे। अब ये जो लास्ट फाइनल वैल्यू बचेगी उस थोड़ा सा नीचे क्लियर कर लेते हैं। अब जो नीचे फाइनल वैल्यू बचेगी वो होगी limit h tending to zero n x to the power n upon x one plus n minus one h upon x upon factorial two plus and so on. अब यहां पे x से अगर इसको कैंसिल करते हैं limit h tending to zero, तो बचता है x n x to the power n minus one, एक पावर कम हो जाएगी क्योंकि यहाँ x की पावर वन है, और ये हो जाएगा one plus n minus one h upon x upon factorial two plus and so on. अब अगर h की वैल्यू इधर रखते हैं तो ये n x to the power n minus one, one plus zero plus and so on. तो अब यहां पर इसका वन में मल्टीप्लाई करते हैं तो आता है n x to the power n minus one, अर्थात d by d x of x to the power n की ये फाइनल वैल्यू निकल कर आती है। अब हमारी इंटर लेवल की कक्षाओं में ये पूरी प्रक्रिया प्रथम सिद्धांत के avkalan के नाम से जानी जाती है, जिसमें कुछ एक टॉपिक दिया हुआ है और वहां पर हम इसको निकालना सीखते हैं कि किस तरीके से ये निकाला जाता है। अब इस चीज को हमारे मैथमेटिशियनों ने, हमारे गणितज्ञों ने निकाल निकाल कर अलग अलग समय पर अलग अलग फलनों की वैल्यू उन्होंने पहले से ही इंट्रोड्यूस कर दी कि भैया इसका ये होता है, आप इसको इसकी जगह पर यूज कर सकते हो, आप डायरेक्ट यूज कर सकते हो, इतना लंबा चौड़ा काम नहीं करना है आपको। लेकिन आप अपनी जानकारी के लिए कि इंटर की क्लासों में प्रथम सिद्धांत से भी avkalan सीखना अति आवश्यक होता है, क्योंकि उच्चतर कक्षाओं में उसकी बड़ी आवश्यकता होती है। तो ये आपका फलन हो गया। अब चलिए इस पे एक दो एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो मान लेते हैं कि पहला फलन है y equal x to the power seven. तो अभी हमें क्या करना है, यहां पे सिंपल सा काम करना है, d by d x of y अर्थात rate of change of y with respect to x और d by d x of x to the power seven. अब आपको जो पावर है, जो अभी फॉर्मूला हमने जनरेट किया था, उस पावर के हिसाब से सेवन साइड में जाएगा, इसके मल्टीपल बनेगा, इसका गुणांक बनेगा, और x to the power seven minus one, एक सिंगल पावर कम कर देंगे, तो ये हो गया seven x to the power six. इसी तरीके से अब यहां पर y equal x to the power मान लेते हैं माइनस थ्री बाई फाइव है। तो अभी यहां पे क्या करना है, सिंपल वही तरीका है, d by d x of y equal d by d x of x to the power minus three by five. अब जो भी पावर है आपको सेम ऐसे साइड में लाना है, मल्टीप्लाई के रूप में, गुणन के रूप में, और x यहां पे लिखना है x to the power minus three by five minus one. अब इसको आप minus three by five minus one अगर करते हैं तो माइनस एट बाई फाइव आता है। अब आप पावर को इवेल्युएट कर लीजिए, minus three by five x to the power minus eight by five. ये हमारे avkalan हो रहे हैं, और किसके हो रहे हैं, बीजगणितीय फलन के हो रहे हैं। ये सारे फलन बीजगणितीय फलन कहलाते हैं। चलिए कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं। y equal a x to the power seven. अब यहां पे क्या होगा, d by d x of a d by d x of x to the power seven. जो कांस्टेंट वैल्यू होती है, जो कांस्टेंट वैल्यू होती है, अगर ऑपरेटर का चर, नीचे की जो dx लिखा हुआ है या ऑपरेटर है जिसके सापेक्ष आप ज्ञात कर रहे हैं, इस वैल्यू से, इस चर से अलग चर जो भी होते हैं वो कांस्टेंट माने जाते हैं और उन्हें किनारे गुणज गुणांकों के रूप में रख दिया जाता है। और बाकी प्रक्रिया सेम होगी, seven x to the power seven minus one, तब यहां होगा d y by d x equal seven a x to the power six.
ठीक है, अब जैसे मान लेते हैं, एक एग्जांपल और लेते हैं, y equal three x plus four whole power three, ये भी अलजेब्रिक फंक्शन है। अब समस्या ये हुई कि ये कौन सा नया राग आ गया, अभी तक तो x अकेला था, फिर x के गुणे में आ गया, अब x के साथ गुणे में भी है और जोड़ में भी है। तो आपको क्या करना है, आपको पूरा फलन सिंगल चर का बनाना है, एक चर का बनाना है, माने ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू लिखी जाती है उस वैल्यू को सिंगल चर में लेना है। तो सिंगल चर में बनाने के लिए पहले तो इसको हम फंक्शन में लगाएंगे, d by d x of y equal d by d x of three x plus four whole power three. अब यहां पे क्या है कि ये सिंगल चर जब तक नहीं बनेगा, क्योंकि हमारा जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला है y equal x, y equal x to the power n, then d by d x of y equal n x to the power n minus one. तो यहां पर जब हम avkalan करते हैं तो जो हमारा चर है वो चर सिंगल टर्म में है, और यहां पर क्या है, डबल टर्म है, माने दो पद हैं यहां पे। तो हम इस वैल्यू को कोई एक्स्ट्रा चर के रूप में ले लेते हैं, इक्वल हम टी डिनोट कर लेते हैं। अब यहां पर हम इसे लिखते हैं d by d x of t to the power three. लेकिन समस्या ये हो गई कि हम, हमारा जो फलन था वो बदल गया। अब यहां पर x के टर्म में था हमारा फलन और यहां t के पद में बनाया गया। अब x के रेस्पेक्ट में आप इसको डेरिवेट कैसे करेंगे, क्योंकि वैल्यू तो आप x की देंगे तब आपको y की मिलनी चाहिए, लेकिन यहां पर तो आप x की वैल्यू देंगे, यहां t है। तो इसके लिए हम ऑपरेटर से मल्टीप्लाई और डिवाइड दोनों कर देते हैं। किस ऑपरेटर से, जिसके टर्म में आपने माना है। P माने होते तो dp upon dp, t माने हैं तो dt upon dt। अब इसको इंटरचेंज करते हैं, इसको इधर ले जाते हैं और इसको इधर ले आते हैं। तो dt cube by dt into dt by dx। अब ये फलन हमारा अवकलज बनाने के लिए तैयार है, अवकलित होने के लिए तैयार है। तो ये हो जाएगा three t to the power three minus one into d t by d x. अब तो अब भैया टी की वापस वैल्यू रखो, किसने कहा तुम्हें टी के पद में बताने को, यहां तो बताना है एक्स के पद में। तो थ्री और ये हो गया थ्री एक्स प्लस फोर और टी की पावर क्या हो गई, टू हो गई, into t three x plus four, t की वैल्यू यहां भी पुट होगी बाई डी एक्स। अब देखो सारा फ्रेम लौट गया, सारे के सारे फंक्शन बदल गए, वापस फिर से चर अपने ही चर में आ गया। अब यहां पे हो गया d y by d x equal three, three x plus four whole square into, अब डी बाई डी एक्स जो है वो डिस्ट्रीब्यूट होगा, वितरित होगा, अंदर जाएगा और अंदर जाएगा कांस्टेंट की वैल्यू जो है वो किनारे हो जाएगी, d by d x of x plus four. अब यहां पे तो कोई आपका चर ही नहीं है तो d one by d x होगा।
अब ये three, three x plus four whole square plus, sorry, multiply three into one plus zero, one की वैल्यू जीरो हो गई, फोर में मल्टीप्लाई किया जीरो हो गया। तो ये जो थ्री है, ये अब थ्री वन जा थ्री, यानी तीन एक कम तीन, ये बाहर आएगा, तीन तिहाई नौ, three x plus four whole square. ये आया आपका derivative d y by d x. तो इस तरीके से कोई भी बीजगणितीय फलन, कोई भी बीजगणितीय फलन अगर दिया हुआ है तो उसका जो हम avkalan करते हैं वो इसी फॉर्मेट के आधार पर करते हैं। ये हमारा मूल फॉर्मेट है और आपको जैसे भी बीजगणितीय फलन मिलेंगे, चाहे वो जिस फॉर्मेट में लिखे गए हों, बीजगणितीय फलन चाहे वो सिंगल पावर में हो, वो डबल पावर में हो, ट्रिपल पावर में हो, चार घात लगी हो, पांच घात लगी हो, छह घात लगी हो, और अंदर आपके बहुत सारे पद हों, बाहर से ब्रैकेट लगाओ, तो पूरे के पूरे पदों को पहले सिंगल टर्म में करना होता है। और इस तरीके से जब हम करते हैं तो उसको कहते हैं निहित फलनों का avkalan. निहित फलन मतलब बड़े से फलन को किसी एक सिंगल चर के फलन में बदल देना। ठीक है, तो उम्मीद है इतने से आप काम करेंगे। बाकी का जो है वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेगा। ठीक है, अब तो टर्म, कर्म, जो क्रम है हमारा, जो टर्म है हमारा वीडियो का, वो चलता रहेगा। ठीक है, ओके, पढ़िए और पढ़ाई में एंजॉय कीजिए। स्टूडेंट लाइफ में पढ़ना सबसे अच्छा काम है। आपके बहुत सारे काम हैं, लेकिन इस एज में जो मेन काम है आपका वो है पढ़ाई। तो अगर आप पढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे, ज्ञान के बिना दुनिया अधूरी है। ठीक है, तो मेरा आपसे निवेदन है कि एग्जाम्स बहुत दिन नहीं रह गए, तैयारी शुरू कर दें। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।